नमस्कार, भक्त शिरोमणि कर्माबाई जी की जय हो। कर्माबाई महिला जाट संस्था राजस्थान की प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय श्रीमती अलका चौधरी जी हैं, जिन्होंने महिला सशक्तिकरण के लिए अनूठे प्रयास किए हैं। राजस्थान के विभिन्न जिलों में आपका संगठन कार्य कर रहा है और विशेष रूप से जाट समाज की महिलाएं उसमें पदाधिकारी है, लेकिन कार्य सभी के लिए किया जा रहा है। ये जाट समाज की जो महानता है उसको प्रदर्शित करता है। कहते हैं कि जाट रहा सदा सरताज, न्यायिक कर्म सत्य के लिए हुआ है इसका आगाज। इसी को सार्थक कर रही है कर्माबाई महिला जाट संस्था के बारे में विस्तृत रूप से आदरणीय अलका जी की जुबानी में ही जानते हैं किस तरीके से विचार आया। जो कर्माबाई 500 वर्ष पहले भगवान को खींचड़ा खिलाकर सिद्ध साध्वी हुई, जिनकी महिमा देश और दुनिया में है। कालवा की कर्मा ने जगन्नाथपुरी से लेकर हिंदुस्तान और विश्व भर में अपनी गुणों की पूजा करवाई है, तो उनको फिर से एक अलका मिली है जो 500 वर्ष बाद उसको रिवाइवल कर रही है उनके मिशन को। जबकि इस दौर में बहुत सारे लोग हुए, कई ने प्रयास किया, लेकिन सौभाग्य आपने पाया। अलका जी, एक कर्माबाई की महिला संस्था का विचार का गठन किस तरीके से आया और किस रूप में कर्माबाई के जीवन ने दर्शन को आपने प्रभावित किया?
कर्माबाई जाट महिला संस्था से अलका चौधरी। तो बात ये थी कि हम लोग आत्मनिर्णय और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के प्रश्न पर हम लोगों ने ये संस्था गठित की और हमें ये लगा कि राजस्थान में कोई जाट समाज में ऐसी रजिस्टर्ड संगठन नहीं है जो सिर्फ महिलाओं का हो और महिलाओं द्वारा संचालित हो और महिलाओं द्वारा स्थापित हो। तो ये पहल हमने करने की सोची। इसके अंदर व्यक्तिगत निर्णय और जैसा मैंने कहा कि स्वतंत्रता, जिसको कहते हैं ना कि आत्मनिर्णय का अधिकार होना चाहिए, कुछ बातें थी जिन्होंने हमें प्रेरित किया इसके लिए। हम आठ लोग थे, अलग-अलग ज़िलों से थे उस वक्त भी, और आज माँ कर्माबाई की मेहरबानी से हम लोग सोलह ज़िलों में हमारी टीम काम कर रही है। और इस संगठन के अंदर सदस्य और पदाधिकारी जो है वो जाट महिलाएं हैं, लेकिन हम लोग काम उनके लिए करते हैं जो हाशिए पर हैं, जो वंचित हैं, जो आर्थिक परिवेश की कमज़ोर महिलाएं हैं और जिनको वाकई लाभ पहुंचाने की ज़रूरत है।
एक मानवता के लिए आप कार्य कर रहे हैं। कहा गया है कि मानवता केवल धर्म बने, ऐसा प्रकाश फैला जाए, आत्मज्ञान का दीप जला घर घर को रोशन कर जाए। जिस तरीके से आपकी महिलाओं की जो टीम का कारवां है वो 16 जिलों तक पहुंच चुका है, अभी लगातार आगे बढ़ते जा रहे हैं। सरकार भी महिलाओं के हित में बहुत सारी जनकल्याणकारी योजनाएं चलाती है, समाज भी अपने स्तर से करता है, लेकिन आपने एक अनूठा जो नवाचार किया है महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए, और संस्था के क्या विजन हैं और किस तरीके की महिलाएं आपके साथ इस कारवां में जुड़ रही है?
देखिए, तीन मुख्य ऑब्जेक्ट है संस्था के।
महिला सशक्तिकरण के लिए एक तो आर्थिक आत्मनिर्भरता बहुत ज़रूरी है। सशक्त महिला व्यक्तित्व का निर्माण आर्थिक स्वतंत्रता से आता है, तो इसके लिए हम छोटी छोटी वर्कशॉप आयोजित करते हैं, सिलाई प्रशिक्षण, एम्ब्रॉयडरी, एप्लिक वर्क और रंगरेज़ों द्वारा बूंदी प्रशिक्षण। तो इसके द्वारा जैसे हमने रूमा जी से भी बहुत बड़ी एक जो है वर्कशॉप करवाई थी बाड़मेर में, बहुत छोटी सी जगह है कौशलों की ढाणी में, और सीकर में और सब जगह यहाँ भी हमने सिलाई प्रशिक्षण करवाए। रंगरेज भाइयों को बुलाकर बूंदी का प्रशिक्षण, बूंदी बंदेज का दुपट्टों पे प्रशिक्षण दिलवाया ताकि महिलाओं को जैसे छः रुपये मिलते हैं, चार रुपये मिलते हैं, तो हमने ये कहा कि भाई आप कम से कम उनको एक आठ रुपये एक दुपट्टे रंगने का दीजिए। इसके अलावा हेल्थ एंड हाइजीन जो है वो मुख्य मुद्दा है और आपको ये जानकर खुशी होगी कि डेढ़ साल हुआ है मातृ संस्था के गठन को, लेकिन हम राजस्थान के मतलब ग्रामीण जिलों के सरकारी स्कूलों में सैनिटरी नैपकिन, वेंडिंग मशीन और इंसुलेटर हम बारह स्थानों पर लगा चुके हैं।
आपके जो कार्यक्रम है उस कार्यक्रमों के माध्यम से एक तरह सर्वांगीण विकास की बात भी आप रखते हैं, वर्कशॉप के माध्यम से भी सेलिब्रिटीज़ को भी बुलाते हैं और वो सारी चीज़ें उस तरीके से कहीं ना कहीं संगठन के एजेंडे में पॉलिटिकली हावी हो ही जाती है। अभी तक उसका समावेश आपके यहाँ देखने को नहीं मिला, ये अच्छी बात है। तो आगे जाकर महिलाओं का एक बड़ा समूह किस रूप में सरकार के साथ या समाज के साथ कन्वे करेगा या कोई एक बड़े एजेंडे पर भी काम करने की योजना?
देखिए, पॉलिटिक्स हावी होने का तो खैर सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि ये जाट समाज की संस्था है और सबके लिए कल्याणकारी कार्य करने के लिए गठित हुई है। और इसके अंदर आपको असिस्टेंट प्रोफेसर्स, डॉक्टर्स, सभी तीनों मुख्य राजनीतिक दलों की महिला प्रधान प्रमुख ये सब शामिल है, जिला परिषद सदस्य और गृहिणियाँ शामिल हैं, बिजनेस वुमेन जो जाट समाज की हैं वो शामिल हैं और एडवोकेट्स हैं और सिर्फ जो बिल्कुल साक्षर हैं वो भी हैं और जो बहुत अच्छी मतलब पीएचडी होल्डर्स हैं वो भी हैं। लेकिन हम लोग जब काम करते हैं तो सब एकजुट होके करते हैं और इसके अंदर ये है कि भाई ठीक है, आप अपना जो राजनीति का है वो अपना अलग करियर है आपका, ये समाज का कार्यक्रम है, समाज की संस्था है, तो इसके लिए आप जो है इन सब पूर्वाग्रहों से मुक्त होकर काम करिए। और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि कोई भी मतलब डेढ़ साल के अंदर ऐसा मुझे महसूस नहीं हुआ, सारी महिलाओं का इतना उत्साह है। अभी हमने शीत सुरक्षा पखवाड़े का आयोजन किया तो चौदह जिलों में काम हुआ, चौदह जिलों में काम हुआ और कच्ची बस्ती, झुग्गी झोंपड़ी, रेन बसेरे, अनाथ आश्रम, सड़क के किनारे भिखारी लोग जो हैं वो और वृद्धाश्रम, सब जगह हमारी स्थानीय यूनिट्स जो पहुंची और कंबलों का, शोल का, इन सब का वितरण किया, स्वेटर्स का वितरण किया। हम गुड टच बैड टच पे वर्कशॉप करवा चुके हैं पांच जगह पर, करियर काउंसलिंग करवा करवाते हैं बच्चियों को ताकि गैर परंपरागत क्षेत्रों में आगे बढ़ने का अवसर मिले।
कर्मा बाई के नाम से संस्था है, कर्मा बाई पर अभी तक न तो कोई डॉक्यूमेंट्री फिल्म हो सकी है, न उनकी कोई स्पेशल किताब या बुकलेट आ सकी है। उनका जो मेन स्थान है कालवा, वो भी आपने विजिट किया होगा। वहाँ भी जनरली अपेक्षाकृत उनके समकालीन जो भी भक्त संत साध्वियाँ हुई उनका एक बड़ा ब्रांडिंग प्रमोशन, बड़े साधना स्थल बने हैं। इस पर भी संस्था का कोई विजन है कि कर्माबाई की जो गीतों में गाया जाता है उसी अनुरूप उनकी छवि, उनके जो दर्शनीय स्थल है वो पर्यटन के रूप में भी डेवलप हो?
हम जहाँ भी जाते हैं माँ कर्माबाई का भजन गाते हैं, जहाँ जो हमारी दादी नानी वर्षों से मंदिरों में गूंजते हैं जो भजन कर्मा का खिचड़ा। और इसके अलावा जब हम लोगों ने, मैं दो बार गई हूँ संस्था का पोस्टर विमोचन और शुरुआत हमने माँ कर्माबाई के कालवा स्थित मंदिर से ही लेके आशीर्वाद लेके की थी और वहीं उनके जो डूडी परिवार की जो भंवरी जी डूडी है उन्हीं को ही पहला सदस्य बनाया था। पोस्टर विमोचन भी उनसे ही करवाया था और अभी माँ के जयंती प्रोग्राम पे भी हम वापस वहाँ गए थे और आगे भी जाते रहेंगे। और वहाँ हमने ये भी कहा था कि एक जितना एक भक्त शिरोमणि वो एक महिला थी, मतलब उनको जितना स्थान साहित्य में या इतिहास में मिलना चाहिए था उतना नहीं मिला। तो इसके लिए वहाँ एक संग्रहालय या पैनोरमा जैसा कुछ डेवलप होना चाहिए, एक कोई पुरस्कार राज्य स्तरीय घोषित होना चाहिए जो महिलाएं अच्छा करती हैं। दूसरा, एक पाठ्य पुस्तकों में एक लेसन होना चाहिए एक उनकी जीवनी पे कि कर्मा का जो जीवन है वो समर्पण और जुनून का जीवन है, निर्मल भक्ति का जीवन है। कि आप अगर मतलब आप अगर संघर्ष करते हो, आप अगर किसी चीज़ के लिए जुनून से किसी को पाना चाहते हो तो स्वयं भगवान भी उपस्थित होते हैं। तो ये युवा पीढ़ी के लिए भी अच्छा मैसेज है कि आप कुछ अचीव करना चाहते हो तो इतनी मेहनत करो कि भगवान भी आ जाएं।
बिल्कुल, इतनी सारे विजन और बातों को सुनकर हर एक श्रोता को, दर्शक को ये लगेगा कि एक जाट महिला का इतना अच्छा प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण, शब्दकोश और एक विजन सारा है, उसके बारे में वो जानना चाहेंगे कि अलका जी कौन है। जनरली आपके संपर्क वाले तो सब जानते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि आपका एक व्यक्तित्व, आपकी पृष्ठभूमि से भी लोग अवगत हों।
मैं बेसिकली सुजानगढ़ से हूँ। मेरे पिता राजनीति में थे और प्रधान रहे थे लंबे समय तक, स्वर्गीय श्री चोखाराम जी चौधरी। पेरेंटल गांव मुंदड़ा है। मेरे माँ हिंदी की लेक्चरर रही थी और बहुत अच्छा, मेरी माँ बहुत अनुशासित और सलीकेमंद और मेरे पिता बड़े संवेदनशील व्यक्ति थे राजनीति में होते हुए भी। तो मुझे लगता है कि उन लोगों का जो है वो सानिध्य या उनका जो डीएनए है वो मुझ में कहीं ना कहीं आया है, अच्छा माहौल मिला। मेरे भाई भी डॉक्टर हैं अजय चौधरी, मेरे खुद के बच्चे बहू सब डॉक्टर्स हैं और मेरे पति इंजीनियर हैं। मैं खुद अब मैंने वीआरएस लिया है सिर्फ इसी के लिए कि मैं अपने फैमिली को और अपनी संस्था को ज़्यादा समय दे सकूं। दो पोते भी हैं मेरे। जी, मैं एजुकेशन लाइन में थी।
अच्छा, शिक्षा से आपने सेवानिवृत्ति लेकर सामाजिक सरोकारों को चुना है, पूरा परिवार वेल सेटल्ड है। अभी आप जो ज़्यादा समय जो निवास का है वो कहाँ दे रहे हैं?
जी, मेरा घर परिवार सब बीकानेर में है, मकान सब कुछ, बच्चे भी वहीं सेटल हैं।
अच्छा, तो निश्चित रूप से इस पूरे परिवार की जिम्मेदारियां तय करने के बाद सामाजिक सेवा के इस दायरे को आप आगे बढ़ा रहे हैं और निश्चित रूप से कर्माबाई के जीवन दर्शन पर मेरा व्यक्तिगत भी बहुत इंटरेस्ट है, तो मिलकर हम उस पर डॉक्यूमेंट्री भी करेंगे, बुकलेट भी तैयार करेंगे और आने वाला समय में जो कर्माबाई जी की चाहे जयंती हो चाहे उनका निर्वाण दिवस हो, उस पर भी एक बड़ा आयोजन हम रखेंगे। तो समाज के समन्वय के साथ में टीम जेवीपी मीडिया ग्रुप के साथ मिलकर अच्छा हम प्रयास कर सके, उसके लिए आपकी शुभकामनाएं।
जी, मुझे खुद को पर्सनली बहुत मैं प्राउड फील होता है जब आप जैसे समाज के युवा लोग और इतने सकारात्मक ढंग से अपने आप को इस मुकाम तक लाते हैं, जिस वजह से आप यहाँ हो, ये आपकी मेहनत है। तो मुझे तो लगता है कि हमारा जो तेजा जी हैं, कर्मा बाई हैं, तो ये ये जो हमारे पूर्वज हैं, इनको हमें याद रखना चाहिए। इन्होंने जो सेक्रीफाइसेस इन्होंने अपनी जो लाइफ में किए, वो हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन है। हमें कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं है।
निश्चित रूप से अभी आपकी जो टीम लगातार बढ़ रही है, टीम मेंबर्स के लिए और एक आम महिला के लिए आपका संदेश।
हौसला सबका, उत्साह सब चरम सीमा पर है और सब बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। सबका मेरे साथ बहुत स्नेहिल और बहुत सम्मानपूर्ण व्यवहार है और मुझे गर्व है अपने हीरों पर, जो मेरी संस्था के हीरे हैं, मुझे गर्व है। और मुझे इस बात का सबसे अधिक प्राउड फील होता है कि जब जैसे जैसे लोग बढ़े, कारवां बढ़ा, इतनी अच्छी महिलाएं हमारे साथ थी। मेरे पास प्रोफाइल आती है तो मैं मतलब यूँ आश्चर्यचकित हो जाती हूँ कि इतनी अच्छी महिलाएं हमारे समाज में हैं, हमें पता ही नहीं था इस संस्था से पहले।
आम महिला के लिए जुड़ने के लिए क्या?
आम महिला के लिए ये है कि देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि आम महिला को अपने बच्चों को ख़ासतौर से, भाई ठीक है परिवार में सब कुछ है, आप अपना भी ध्यान रखिए, लेकिन एक आगे आगामी जो पीढ़ी जो निर्माण करती है वो समाज का, वो आपके बच्चे करते हैं, तो उन पे फोकस आपको रखना चाहिए।
तो निश्चित रूप से परिवार, समाज और राष्ट्र की सेवा के लिए कम, अलका जी का ये विशेष संदेश है और इसी तरीके के रचनात्मक कार्यक्रमों को हम आगे बढ़ाते रहेंगे।